पच्वार में पिछले सप्ता व्यापारी का अपरण और हत्या के मामले के बाद लगातार चोरिया हो रही है बदमाशों ने रविवार सोमवार के रात पच्वार के मुखित जवराहों पर चार दुकानों के शटर और तोड़कर दो दुकानों से नगदी चोरी करनी यह वारदात सोमवार तड़के करीब पॉने चार बज़े की है रविवार को भी तीन चोरी की घटनाएं सामने आई थी शटर तोड़ कर दोनों दुकानों से चोरी के मामले में पुलिस ने खबर लिखे जाने तक F.I.R. दर्ज नहीं की थी पचोर थाने के टे ओफिसर S.I. दिलिप सिंग राजपूत ने बताया कि दोनों मामलों में आविदन लिये हैं सिसी टीवी के मुताबिक सुबह पॉने चार बचे बोड़ा नाका पर राजपूत के राना एवं जनरल स्टोर में चोरी हुई यहां ताले चटका कर चोरों ने दुकान के गल्ले से नगदी निकाली आविदन के मुताबिक दुकान से 25,000 रुपाई की नगदी चोरी हुई है दुकानदार मनुज राजपूत के अनुसार पुलस को CCTV फुटेज उपलब्द करवा कर शिकायत की लिकिन पुलस ने सिर्फ आविदन लिया है बोड़ानाका के दुकानदारों ने आरोप लगाया है कि बोड़ानाका पर पुलस जूटी पर रहती है यहां रात 12 बचवे तक होटले खुली रहती है पहली बार डायल सौ वाहन ने रात साड़े दस बज़े ही दुकाने बंद करवा दी थी उसके बाद सुभव पॉने चौर बज़े चोरी की घटना हुई है लोगों का आरूप है कि डायल सौ पर तैनात करमच्वारियों ने रात में यहां लोगों को नहीं बैठने दिया एसकारण चौरी की घटना हुई है सारंगपुर से क्राइम भाश्री के लिए प्रदीब जयन की रिपोर्ट